हाई फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आप आप सब अच्छ होंगे आग मैं आपके साथ मश्रूम की एक बहुत डिलीशियस रेसिपी शेयर करूँगी जो बहुत इसली और बहुत जल्दी बन जाएगी बहुत थोड़े से इंग्रीडियेंट्स में आप इस स्पाइसी मश्रूम क को बनाके इंजुआ कर सकते हैं सबसे पहले मश्रूम लेंगे यहन्रेट ग्रैम मुष्रूम है इसको देखे इससे ऐसी केप इस तरीके से कूट लेंगे इसको कूट के डालने faltam बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसलिए की प्रिफर कीजे कि काली मोच को पीश कर ही डालें इसका जो पाउडर आता लाथा यूस ना करें काली मिज की क्वांटिटी भी आप अपने कॉडिंग कम्या जाला कर सकते हैं यह देखिए पीश चुकी है, इसी थरीके से यह देखिए हलका सा दरदरा रखना है इसको अभी एक पैन लेंगे इसमें मैंने बटर डाला यह इसके साथ में थोड़ा सा ओइल भी डालेंगे क्योंकि हमें फ्राइ करना है केबल बटर रखेंगे तो यह जल जाएगा थोड़ा सा यह गालिक इसको 30 सेकंड के लिए इसमें जो अमने मश्रूम काट के रखे थे वो एड कर देंगे लोए बीविड़ी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनुर तक हाई फ्लेम पे इसको रोस्ट करना है। तरीके से ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं सारी चीजें यहां पर आपने जो काली मिच पीस के रखी थी वो एड़ करेंगे थोड़े से यह चिली फ्लेक्स जितना स्पाइसी आप रखना चाहें उसी साब से एड़ कीजिए थोड़ा सा यह औरिगेन हो है इसे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा सारी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए इस तरीके से और इसको अभी मीडियम फ्लेम पे पांच से साथ मिनट के लिए पकने देंगे यह देखिए आप अगर बटर कम लग रहा है तो आप बटर और एड़ कर सकते हैं क्योंकि इसका पूरा फ्लेवर बटर काना चाहिए देखिए बीच बीच में आप इस तरीके से चलाते रहेंगे थोड़ा सा यह सॉल्ट एड़ कर देंगे मिक्स कर लेंगे अच्छे से और इसको भी तीन से चार मिनट के लिए और पकने देंगे यह देखिए इसी तरीके से चलाते रहेंगे बीच बीच में चार मिनट के बार में देखिए मश्रूम पक चुका है गैस का फ्लेम अभी हाई कर लेंगे और एक मिनट के लिए इसको हाई फ्लेम पे बोनेंगे यहाँ पर मैं यह कटा हुआ धनिया डाल लए हूँ इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राय करके देखिए बहुत ही डिलीशियस बनती है यहाँ पर यह वन फोर्थ लेमन लिया इसको स्क्वीज कर दिया है जो टेस्ट है इसका और भी ज्यादा इनहेंस हो जाएगा सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लीजिए आपकी गर्मा गर्म स्पाइसी मिश्रूम की रेसिपी तैयार है बहुत ही जल्दी बन जाती है और बहुत ज्यादा डिलीशिस होती है इसको आप गर्मा गर्म सर्फ करें एजा स्टार्टर भी आप इसको दे सकते हैं आप इस मश्रूम की रेसिपी को बनाएए और खाये जो भी आपका एक्सपीरियंस हो आके जरूर शेयर कीजिए और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए